आपका स्वालत है अपना विहार अपनी आवाज लिए आप भी हमारे साथ त्रिशरन पंचेशिल ग्रहन करें अपना विहार अपनी आवाज आपके लिए एक प्यारा साथ विहार ये वियार एक तरह से हैतियासिक भी कह सकते हैं क्यों किस वियार का नाम है हरदास बुद्वियार या आता है हरदास नगर कामठी नाकपूर में और क्या ये हरदास नाम क्यों रखा गया तो आप सभी जानते हैं कि जो जैभिम के प्रवर्तक जी ने कहा जाता है बाबू हरदास एलेन वो यही रहते थे इसलिए इस परिसर का नाम भी उनी के नाम से है और इस विहार का नाम भी उनी के नाम से है तो आईए और क्या खास है इस विहार में जानने के लिए शुरू करते हैं आज का अपना विहार अपनी आवाज का ये प्यारा सा सफर कर दो दर्चे को वक्त है कि आप समझी गयोंगे व्यार में आने के बाद सबसे पहला करता हुए त्री शरन पंचेशिल ग्रहन करना तो आईए आप भी हमारे साथ मिलकर त्री शरन पंचेशिल ग्रहन करें कुद ऑन नदाशने का त्रा तो आएव टूम जाशना पंचेशिपल ग्रें से आव ज्यार में भी हमारे साथ मिलकर अंचेशित एप करना जायोंगे संगां पुर्णा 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 गाल जनी आफ जाल जादा जाल प्रविडरा फिरह मनि चिकवार वाल प्रवणाया सुपर कं़ना प्रवणाया काुण चिकवार प्रवणाया साई की चाद रियों को अपरान इला टुक खादrás ला था रा साथ साउख रुकार बुकार था को ये लुदय मा घखा का धु כ अलों। तान मी Village कौतक का मुदय मा धुदयाम जमा गुदयां खान गुका का भा रादरी दर्शे को उम्मिद करता हूँ कि आपने भी हमारे साथ मिलकर त्री शरन पंचेशील ग्रहन किया होगा और अब वक्त है विहार को और अधिक बैतर तरीके से जानने का तो आईए जानते विहार किस्ता आपना कैसोई, किस तरह से ये कार्य कर रहा और किस तरह का कार्य भविश में किया जाना बाकी है जै भीम माजा नाओ लता गने सांगुल कराए मी आविहाराची अद्देख्षाए या विहारा मदे अगोदर एक छोट सा हरनुमान मंदिर होता ते मुलून दादा सेव कुमबारे आणिया इधर काई कार्य करता होते तया सरवाड दी मुलून हाँ विहाराचे उ भार läuft करती दर्च को इस मेरे साथ वो टीम मौजुद है जिनकी वज़े से हम ये वियार आप तक पहुचाने में काम्याब हुए है सारे उपासक उपासिकाओ का सयोग तो हमें मिलाई है लेकिन उन्हें संगटित करने का कारिय ये जितने भी यूँआ है इन्हों ने किया है उसके बाद जो प्यारी सी रंगोली आपने देखिये वो इन्होंने निकाली है और जो सजावट देखिये वो इन्होंने किये याने ये सारी टीम की वज़े से हम आप तक ये वियार पहुचाने में काम्याब हुए है हम आवाज इंडिया टीवी के तरफ से और अपना वियार अपनी आवाज के तरफ से इन सभी को सादुवाथ कहते है और भविष्ये के लिए मंगल कामनाएं देते हैं आवाज कि दर्चुगों ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है अपना विहार अपनी आवाज में वक्त है एक प्यारी सी बोद कता श्रवन करने का तो आज भी हम आपके लिए लेकर आएं ये वाली प्यारी सी बोद कता एक रास्ते पर जो बिजली के पोल होते हैं बिजली के खंबे पर एक चीट लगाई भी थी जिस पर लिखा था कि मैं बहुत गरीब बुढ़िया हूँ और मुझे पचास रुपे मेरे खो गए हैं अगर आपको मिले तो नीचे दिये गए पते पर आप मुझे लोटाएं एक भला वेक्ती उसे पढ़ता है और उस महला के उस वुरुद्ध महला के घर पर चला जाता है जो पता वहाँ पर एड्रेस लिखाबा था उस एड्रेस पर पहुँच जाता है और जाकर अपनी खुद के पास से उसे पचास रुपे देता है कहता है कि यह आपके पचास रुपे मुझे मिले है वो महला वो पचास रुपे लेती है और मुस्कुरा कर कहती है कि तुम पंद्रहवे व्यक्ती हो जो मुझे मेरे पचास रुपे लोटाने आये हो लेकिन मैं तुम्हें बता दू कि मैं बुड़िया हूँ, मैं अनपड़ हूँ ना मैं लिख सकती हूँ, ना कुछ इस तरह का सोच सकती हूँ तो अब तुम जब जाओ, तो वो जो चीट है उसे निकाल दीजिएगा क्योंकि वो मैंने नहीं लगाई तो दर्शगों ये कता से हमें ये बोध होता है कि अगर अच्छे कारिय किसी की मदद के लिए किये जाएं तो किसी को बतानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है किसी भले वेक्ती ने उस महिला की मदद करने का एक नायाब तरीका खोज निकाला था और इससे उसे काफी संतुष्टी भी मिली है और अपने जीवन में भी हमें अगर इस तरह की अच्छाई करने का कुछ मौका मिलता है और अगर हम किसी तरह से उसे आर्थी करूप से मदद नहीं कर सकते हैं तो कोई अन्य तरीके से भी हम उसे मदद कर सकते हैं अपने जीवन में सभी को मदद करें यही हम आपसे कहना चाहते हैं तो दर्शोगो यह थी आज की बोद कता सुनने में कहने में कितनी छोटी होती है लेकिन समझने में और इसे जीवन में उतारने में काफी बड़ी तो दर्शोगो अगर आपके पास भी इस तरह की कोई बोट कता है तो बिल्कुल इंतजार न करें इसी वाट्सअप नंबर पर हमें अच्छी कताई बेजें लेकिन जब बेजें तो अपना नाम पता सब कुछ बाकाइदा पूरी तरह से लिख कर बेजें दर्शोगो आप देख सकते हैं आज हमारे साथ में गेम खेलने के लिए कितनी सारी उपासिगा यहां पर मौझूद है और यह सभी वही गेम खेलना चाहते हैं जिस गेम से आप सभी को है प्यार जिस गेम का आप करते बेज सबरी से इंतजार जो गेम सब को लगता है अपना जो गेम खेलने का यह सब देख रही थी सपना और जिस गेम का नाम है भीम का दिवाना इसके पहले कि हम गेम शुरू करें इस गेम के रूल्स मैं एक बार बता दूं इन सभी को मेरी तरफ देखकर जैबीम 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 कहना है इस बी कोई भी एक पार्ट को छुने के लिए कोँगा उन्हें उस पार्ट को दोनों हातों से छुकर दिखाना है जैसे जेवी मुझे भी पकड़िये नाग, ताल, सर, पैर, ठीक है इतना आसान है बहुत आसान है अब देखना ये है कि ये कितना आसान है तो आई ये पहले एक ट्रा ड्रेलिट ना मणन्य है कोई प्रॉब्लम नहीं है कि सबको नाक्व लोगा और सकतेना को यह तो कि यानए सब में ली कोई प्रॉब्लम है आप देखना ये है कि दूभी असी आगे आगे को कै क्या पता थैर तो आयो शुरू करते हैं भीचा फिपारा आप सब का समय अब पकड़िये बाएर सबको पाईर बोला सबने सर पाइब यह तो फिर से वही हो गया आप से क्या कहा था पैर पगड़ने के लिए और आपने क्या किया है इतने गर्व के साथ कह रहे हैं खर दर्शगो यह तो होता ही है होता ही रहे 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 और होता ही रहेगा मैं कहता था कहता हूँ और कहता ही रहूंगा आज भी कोई विनर नहीं है बाबा साथ भईय से जो भी उनका नाम लेता है वो उनी का हो जाता है और उनी ने खो जाता है तो दर्शोगो आज भी कोई विनर नहीं है और मैं वही कहूँगा एक बार फिर कि हाँ मैं हूँ भीम का दिवाना और ये सारे बनके भीम के दिवाने दर्शोगो वक्त है सामुईग शपत का बाबा साब ने कहा था हर बुद्धिष्ट वेक्ति को सहपरिवार हर रविवार वियार में जाना ही चाहिए यह उसका करतवे है इसलिए लेते हैं हर वियार में हम एक शपत ताकि इस आदेश का पालन कर सके और इस करतवे की पूर्ति कर सके तो हमेशा की तरह आपसे यही गुजारिश है आप भी हमारे साथ मिलकर यह शपत जरूर ले हम बोधी सत्वा डॉक्टर बाबा साब हमेट करके अनुयाई हम सभी बहुत दजन मिलकर यह शपत लेते हैं हम सहपरिवार हर रविवार और चुट्टी के दिन परिसर के विहार में जाएंगे वहां वंदना करेंगे यथा शक्ती धमदान करेंगे साथी एक दुसरे के सुख और दुख में मिलकर शामिल होंगे आवाच इंडिया टीवी के माद्यम से हम सब मिलकर यह शपत लेते हैं दर्शको उमीद करता हूँ के आपने भी ना सिरिफ हमारे साथ मिलकर यह शपत लियोगी बलकि शपत का पालन भी आप हमारे साथ मिलकर जरूर जरूर करेंगे साथी साथ इसके लिए औरों को प्रेरीत और औरों को जागरीत अवश्य करेंगे दर्शेगो एक बार फिर से वक्त है छोटे से ब्रेक का लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले आज का सुविचाद अगर आपके पास कोई ऐसी चीजे जिसे आप दुगुना करना चाहते हैं तो वो है खुशी आप अगर इसे किसी को दुगे तो वो दुगनी नहीं चौगनी हो जाएगी और अगर आपके पास कोई ऐसी चीजे जिसे आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो वो है दुख वो किसी को दीजिये मत किसी का ले सके तो ले लीजिये आपका दुख अपने आप कम हो जाएगा तो दर्शे को आप हमेशा मुस्कूराते रहे यही मंगल कामना है बने रहे आवाज इंडिया टीवी के साथ और देखते रहे अपना विहार अपनी आवाज एक बार फिर से बोलो हर्दास बापू एल एन यह बच्चा कहना चाह रहा है और बेटा आपने जो जवाब दिया है मैं आपको बता दू कि आपका जवाब जो है दर्शे को ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपना विहार अपनी आवाज में वक्त है सबके साथ मिलकर गाने का गुन गुनाने का तो आईए देर नहीं करते हैं सबके साथ मिलकर गाते हैं तो आओ मिलकर गाएं दिमराया गे तुझाया लेकर आंची बंदना आज गे ओ तंबने ल्या अंतरांची बंदना दिमराया गे तुझाया लेकर आंची बंदना आज गे ओ तंबले ल्या अंतरांची बंदना दिमराया गे तुझाया लेकर आंची बंदना आज गे ओ थंबने ल्या अंतरांची बंदना लेकर आंची बंदना दर्शों को आप देख सकते हैं इस वक्त पूरे बच्चे मेरे साथ मोजूद हैं कुछ बड़े बच्चों को भी हमने लिया युवाओं को लिया है ताकि उनकी एकाग्रता शक्ति कितनी यह भी हम परके और उन्हें भी थोड़ा सा मोका दे साथ में यह बच्चे भी हमारे साथ में पालक बालिक आए और युवा यह कॉम्बिनिशन बना है हमने हांच तो लाइए गेम हम आपको बता दें ऐसे रहना है और एक हटे नांक दिका से कान ऐसे पकड़ना और फिर ऐसे और फिर ऐसे और यहीं चीज़्य करते रहना है फी स्टेश्च जल्दी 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 कि अ सभरों को हाल बहाल हो गया कि अपना वियार अपनी आवाज में एक बार फिर से वक्त है सवाल और जवाब का आप देख सकते हैं उपासक उपासिकाओं की तादाद इतनी ज्यादा है कि मुझे कुछ इस तरह की अरेंजमेंट करनी पड़ी जगा के हिसाब से और सभी ज्यादा है इस हिसाब से तो आईए देर नहीं करते हैं शुरू करते हैं सवाल जवाब पहले इंसे पुछतो लेते हैं कि यह सब तयार है या नहीं आप सब तयार है तयार है अब देखना यह है कि तयार कितने है तो आईए पहला सवाल करते हैं कि जब हम कहते हैं तो इसके प्रवर्तक के रूप में जिने जाना जाता उनका नाम क्या है कि बच्चो का भी नाम बच्चो को पहले हम मौका देंगे आज वेक्प अच्छ अच्छ समाझ में आ गया बेटा को ने जैबीम के प्रवर्तक की ने कहा जाता है अल्टाथ पैपू एलेन एक बार फिर से बोलो हल्टाथ पैपू एलेन हर्दास बापू एलेन ये बच्चा कहना चाह रहा है और बेटा आपने जो जवाब दिया है मैं आपको बता दू कि आपका जवाब जो है अरे बिल्कुल सही है जोरदार दालिया बड़ जवाब ये बात बहुत बढ़ी है दर्चे को कि इस सवाल का जवाब गिनिचुने हाथ उपर उठे है और एक बच्चे ने दिया है और इसी वियार में बाबू हरदास एलन जी इनकी तस्वीर भी यहाँ पर है इसलिए मैंने ये सवाल इन से किया है अब मेरा अगला सवाल ये है बच्चो बाबा साब का जन्म कहा और कौन से वर्ष में हुआ था किसको पता है कौन से वर्ष में बाबा साब का जन्म हुआ आ जो बेटा इदर अचा मुझे बताओ का जन्म कहा और कौन से वर्ष में हुआ दो हजार आट में लुम्बी नी में महँगा में सुर्ण बाबा साब का जन्म कौन से वर्ष में हुआ बेटा 14 अपरी 1891 अचा 1891 चौदा अपरे बेटा अच्छा और मैं आपको बता दू बेटा कि आपने जवाब तो दिया है लेकिन आपका जवाब गलत है, ऐसा मैं नहीं कहूंगा, सही है, सही है, सही है, सही है, तो आप जा सकते हैं, दर्शको कमाल होके न, बच्चे जवाब दे रहे हैं, दूसरे सवाल का जवाब भी हमें मिल गया है, ये तीसरा सवाल भी एक बार देख लें थे, कितने लोगों को जवाब पता है, कई बार पुछ चुका हूँ, फिर भी देखना ज़रूरी है मुसा वादा वेर मनी सिखा पदंग समाधियामी, इसका मतलब किसको पता है, सिरिफ हात उपपर करें दो हाथ उपपर हुई है दर्शे को, आजाओ, आपका नाम बता है, आयूशी साइलेज बोर्कर, अच्छा, आयूशी, कौन से स्टेंडर में पढ़ते हो, फोर्ते, अच्छा, सब फोर्त वाली है कि आपे, अच्छा, क्या जवाब है इसका, खोडिश, खोडिश, खोडिश क मैं नेम इस शुष्टी निटिन वराटकर, एक स्टेंडर्ट विट 6A, अब मुझे सवाल का जवाब भी बता दो, खोटे बलने, मुसा वादा वियरमनी सिखा पदन समाधियाय मी, इसका मतलब खोटे बलना रह नहीं, यहने जुट नहीं बोलोगे, क्या हो रहा है, बिल्किल सही, आग जा सकते हैं, तो दर्शो को अब बड़ो के लिए सवाल, पाबा साब को भारत रतन पुरसकार कौन से वर्ष में दिया गया, सिरिफ हाद उपर करें, एक यहां सही ले ले लेते हैं, यहां आगया, आजाए, ठाई, जैभीम, आपका परीचे देख, एक 1990 में मिला था, भारत रतन, उनके मरनो परांथ, उनके मरनो परांथ, उनके मरनो परांथ, 1909 में दिया गया, आपका कहना है, लेकिन दिदी, आपने जो जवाब दिया है, मैं आपको पता दू, आपका जवाब गलत, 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 नहीं है, सही है, सही है, सही है, सही है, बढ़ जाएंगे आहा मज़ा आ गया चलो अब थोड़ा मुश्किल सवाल करते हैं अब जवाब नहीं मिलेगा देखेंगे कि छत्रपती राज रिशी शाहू महराज इन्हें राज रिशी ये बहुमान कौन से वर्ष में प्रदान किया गया था कौन बता सकता है इसरीफ हाथ उपर करे छत्रपती राज रिशी शाहू महराज इन्हें राज रिशी ये बहुमान कौन से वर्ष में प्रदान किया गया कौन बता सकता है हाथ उपर करे एक भी हाथ उपर नजर एक हुआ है आज़ा भई प्रयास कर लेते हैं जयभीम आपका नाम बताए हर्ष महेंद्र दमके हर्ष मुझे बताए कि कौन से वर्ष में प्रतान किया गया 1919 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 okay लेकिन आप इतने confidence से आए मुझे लगा आप सही जवाब दोगे लेकिन आपने सही जवाब दिया है जोड़ा यह तो कमाल ही हो गया दर्शे को मेरे सारे सवालों के जवाब यहाँ पर सही मिले और यह बहुत कम विहारों में होता है कि जहां पर हर सवाल का जवाब सही मिले और इतने अच्छी तरीके से मिले तो दर्शे को सवाल जवाब हम यहीं समाप्त करते हैं बढ़ते हैं आगे इस वियार में भी कई उपासक उपासिकाओं ने आवाज इंडिया टीवी को एक विग्यापन के जरीए सयोग देकर अपनी जिम्मेदारी को निभाया है आईए देखते हैं कौन है वो उपासक उपासिकाओं जिनोंने आवाज इंडिया टीवी को विग्यापन देकर इसे जिम्मेदारी समस्ते वे बखुभी निभाया है आवाज इंडिया टीवी को एक विग्यापन देकर मैंने जिम्मेदारी निभाया है आप आपकी पारी आवाज इंडिया टीवी ला जाहिरा टीवी ला जाहिरा टीवी को एक देकर हमने जिम्मेदारी निभाई अब आपकी पारी आवाज इंडिया टीवी ला जाहिरा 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 जाहिरा टीवी ला जाहिरा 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 जा जो आता है हरदासनेगर, कामठी, नाकपूर, महरस्ट में उमीद करते हैं ये वियार आपको जरूर अच्छा लगा होगा और अगर आपके पास भी इस तरह का कोई वियार है तो आप मुझे बताने की जरूरत नहीं है ये नीचे वाटसप नंबर चल रहा है इस पर वाटसप बता दू याद दिला दू कि यूटूब पर मौजुद है सारे वियार बस टाइप करना है अपना वियार अपनी आवाज और जो वियार आप देखना चाहते हैं उस वियार का नाम तो आज के लिए बस दश्यों को इतना ही मुझे विक्रम को कैमेरा परसन अलपेश जी के साथ दीजे इजाज़त मिलेंगे नहीं जगा नए वियार तब तक बने रहे आवाज इंडिया टीवी के साथ और देखते रहे अपना वियार अपनी आवाज हुआ है दर्शगों ये तो इतने वही हो गया आपसे क्या कहता है तर्ट रदी जलिए और आपने क्या किया है तर्ट रदी जलिए और आपसे क्या क्या है